Hey guys, welcome to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं बना रही हूँ एक बहुत ही सुंदर सा लटकन का डिज़ाइन। तो इसे बनाने के लिए मैंने ब्रॉकेट का फैब्रिक लिया है 4.5 इंच बाय 4.5 इंच का, और साथ ही मैंने एक गोल्डन फैब्रिक लिया है जिसके ऊपर मैंने ब्रॉकेट के फैब्रिक को इस तरीके से उल्टा करके रख दिया है। दोनों फैब्रिक्स की राइट साइड एक दूसरे को फेस कर रही है और इस तरह मैंने चारों तरफ सिलाई लगा दी। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक हम इस तरीके से काटेंगे और जो गोल्डन वाला फैब्रिक है उसके बिल्कुल बीच में हम इस तरीके से एक छोटा सा कट लगाएंगे और इस तरह से इसको हम सीधा कर लेंगे। इस तरह सीधा करने के बाद किसी नुकीली चीज़ की मदद से इसके चारों कोने हम बाहर निकाल देंगे। ये देखिए, इस तरह। अब हम इसके चारों तरफ इस तरीके से बिल्कुल बारीक बखिए से सिलाई लगाएंगे इस तरह। अब हम इसके एक्स्ट्रा धागे काटेंगे और इसे बीच में से फोल्ड करेंगे इस तरह से। अब इसके बिल्कुल बीच में एक छोटा सा कट लगाएंगे। अब हम इसके बीच में डोरी डालेंगे और इसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद हमें इस तरह से तिरछी सिलाई लगानी है इसके ऊपर। किनारे से आधा इंच की दूरी पर मैंने सिलाई लगाई है और सेंटर में इसे मैंने बहुत ही कम गैप रखा है। बिल्कुल इसी तरह से हम दूसरे डायरेक्शन में इसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पर भी एक तिरछी सिलाई लगाएंगे इस तरह। अब इसको हम सीधा करेंगे और एक फ्लावर जैसी शेप यहाँ बन गई है। अब इसे हम इस तरह बीच में से सिल देंगे बिल्कुल मजबूती से। ये देखिए, इस तरीके से हम इसे सिल देंगे। यहाँ पर एक सुंदर सी फ्लावर शेप की लटकन हमारे पास बन गई है। ये देखिए। अब इसके बीच में हम एक छोटा लटकन अटैच करेंगे। ये छोटे-छोटे बॉल्स वाले लटकन मैंने रेडीमेड लिए हैं। आप चाहें तो एल्यूमिनियम फॉइल की मदद से इस तरह के लटकन्स बना भी सकते हैं। बिल्कुल सेंटर में मजबूती से मैंने इस लटकन को अटैच कर दिया है।
अब एक्स्ट्रा धागा मैंने काट दिया है और ये लटकन हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आपको मेरे सभी वीडियोस के रेगुलर अपडेट सबसे पहले मिल सकें। तो guys thank you so much for watching. Bye bye.